HSSC के चेर्मेन हिमत सिंग ने एक प्रेस कांफरेंस की और कई एहम भरतियों को लेकर उन्होंने जानकारी दी उन्होंने बताया कि 5 एक्जाम हो चुके हैं हम रिजल्ट निकालना चाहते थे लेकिन आचार सहिता की गाइडलाइन्स काम ने पालन किया जो एक्जाम होने हैं वो समय पर होंगे भरतियों को लेकर चात्रों की सबाल ते गर्चुना वायू की शिकायत पर HSSC ने क्या शिकायत दी आपको सुनवाते कि इलेक्शन कमिशन की तरफ से में कंप्लेंट रसीव होती है उसमें यह बोला जाता है कि आप लोग ने यह जो एड़ोटीजमेंट की है वो एलेक्शन कमिशन का अब M.C.C. इस दिन डिक्लेर किया उस दिन यह हुई है उसका हमने क्लारिफकेशन भेज दिया था लेकिन उसके रेस्पोंस में जो हमें लेटर आया है उसमें यह मैंचल था इस पर्टिकुलर एड़ोटीजमेंट पे जो 6100 सम्थिंग टोटल पोस्ट की थी कि इसका फाइनल रिजल्ट आप नहीं डिक्लेर करेंगे उसके दो दिन बाद हमें फिर दो रिपर्जेंटेशन रेसीव होती हैं है का गीश्ट इस नट सफ तरह टू एलेक्सट और जीक्रेटरी ओंः जो इसमें एक केश होता घंडान होना नहीं होंगे तो बहुत सारी यह मैं ह sulla है यह करने लगे हैं लिए कम कमिशन की गाइडलाइन से भी हम लोग बाउंड है हमें वो कम्प्लाइ करनी है तो इन किसिस का तो यह है कि पांथ जो गूरूप से वो हम एलेक्शन कमिशन के अकोडिंग ली ही जो आया है मैं आपकी साथ अभी शेयर करें जो बाकी एक्जाम से जो सेडूल दिया गया है वो उसी करे के कोडिंगली होगे उसमें स्किल टेस्ट भी है जो स्किल टेस्ट एक्स करे के को तकर दिंगली होगे फॉरस दिपार्टर्मेंट की कैच पे म्टी पिंटी पीच्ट होगा तो वह एक्जाम के साथ ह्ष पर और और कुछेशन उसे के से»,-अग्ग्विग यह ग् Block और उसके कोडिंग ली होगा बच्चे भी उसके कोडिंग ली अपनी त्यारी रखें